नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल Telly Khazana में। आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। pooja bhatt और jiya shankar के बीच में हुई भयंकर लड़ाई, एक ऐसी लड़ाई जहां पर pooja bhatt और jiya shankar गाली गलौज का माहौल तैयार हो गया। और आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जहरीली नागिन से लेकर तमाम ऐसे शब्द सुनने को मिलते हैं जो कि कर्स वर्ड कहा जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने मेरे नए चैनल राहुल भोज कॉमेडी को नहीं देखा है, मैंने कमेंट सेक्शन में लिंक पिन कर दिया है, जरूर जाके एक बार देखिए। तो दोस्तों, pooja bhatt जी और jiya shankar दोनों के बीच में तनातनी हो जाती है कल रात को। जी हाँ, आप लोगों को बताना चाहता हूं दोस्तों, कल रात को भयंकर झगड़ा होता है जहां पर असली रूप, असली चेहरा सामने आता है, जहां पर pooja bhatt चिढ़कर कुछ बातें बोलते हुए नजर आती है jiya shankar को, और jiya shankar भी चिढ़ाने का काम करती है। दरअसल तू तू मैं मैं के होते होते यहां पर pooja bhatt इतनी ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड और एजिटेटेड हो जाती है कि वो jiya shankar को कहती है तू बस 3 साल की बच्ची बन, मेकअप कर और उसके बाद एक्टिंग करते हुए घूमते रहे पूरे दिन भर घर पे और कुछ काम मत कर। इस पर जिया यहां पर बोलते हुए नजर आती है, हाँ तो मैं करूंगी, हाँ मैं करूंगी, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिया ऐसे बोलते हुए नजर आती है। एंड दोस्तों उसके बाद बाप रे बाप, pooja bhatt कहती है ये तो जहरीली नागिन है, तू क्या है, एक जहरीली नागिन है, तू अपने आसपास के लोगों को भी जहरीला कर रही है, तू वो विष है, तू जहर है, तू ये है, तू वो है करके pooja bhatt तो दोस्तों I swear इतना चिढ़ जाती हैं, क्या बताएं। दोस्तों अभिषेक तो अब तक ठीक था, राइट, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एल्विश के आने से pooja bhatt जी थोड़ा और ज्यादा जो है इस लेवल पर आ गई हैं कि उनको जो है ये फील हो रहा है कि यार अब मेरे हाथों से ट्रॉफी जा सकती है, क्योंकि एल्विश एक बहुत स्ट्रॉन्ग कंटेंडर नजर आ रहा है। वो घर में एंटरटेनमेंट दे रहा है, अपने मुद्दों को रख रहा है, लोगों को उनका आईना दिखा रहा है, ब्रशिंग their own egos ऐसा वाली बात कर रहा है। तो एल्विश यहां पर वो खिलाड़ी बन गया है जो कि यहां पर सीधा भी अभिषेक को टक्कर दे रहा है, राइट। और बाकी के घर वाले इस बात को सेंस करें ना करें, लेकिन pooja bhatt ने इस बात को सेंस कर लिया है ऑलरेडी। हम्म, तो दोस्तों ये बड़ा ही एक खतरनाक मंजर बन चुका है और घर वाले काफी ज्यादा you know कल, कल के दिन बहुत गंदी वाली लड़ाई हुई और जिया ने भी खूब सुनाया pooja bhatt को, खूब सुनाया, बाप रे बाप। ये हम मोस्टली आज के नहीं, ये कल के एपिसोड में देखेंगे मोस्टली हम, राइट, क्योंकि कल ही शूट हुआ था वो, तो आज, हाँ आज हो सकता है आज के एपिसोड में आएगा ये, या तो फिर कल के एपिसोड में आए, लेकिन आएगा जरूर। और देखना लिटरली इंटरेस्टिंग होगा। आपको बता दूं जब लाइव चल रहा था ना, लोग इतना भर भर के कमेंट कर रहे थे, बाप रे बाप। सो, आपका क्या रिएक्शन है जरूर बताएं। चलता हूं, अपना ख्याल रखें।